हेलो साथियों, मैं वेद प्रकाश आपके अपने YouTube channel Prakash study में आपका स्वागत करता हूं। साथियों, आज हम 24 दिसंबर 2021 का प्रथम शिफ्ट का पेपर लेके आए हैं। आज इसमें पढ़ेंगे हम मैथमेटिक्स। साथियों, मैथमेटिक्स से जितने भी क्वेश्चन पूछे गए हैं आज इस वीडियो में सभी क्वेश्चनों को करेंगे। साथ ही इससे पहले हम बाल विकास एवं शिक्षा शास्त्र, सामान्य हिंदी जो हिंदी भाषा है और पर्यावरण की वीडियो बना चुके हैं, आप प्ले लिस्ट में जाके देख सकते हैं। साथ ही आइए स्टार्ट करते हैं क्वेश्चन नंबर इकतीस से। इसमें पूछा है राधा, मनीषा, राजेश और आशा एक सौ सैंतीस कंचों को आपस में बांटना चाहते हैं। यदि प्रत्येक को समान संख्या के कंचे चाहिए तो हमें कंचों के समूह में और कितने कंचे जोड़ने होंगे। साथियों, ये आपको सवाल सॉल्व करना है। कितने विद्यार्थी, कितने लोग हैं ये? एक, दो, तीन और चार लोग। एक सौ सैंतीस के आपस में बांटना है इनको, कितने कंचे और जोड़ने पड़ेंगे? एक सौ सैंतीस बटे चार, चार तिया बारह और बारह एक और सात, चार चौका सोलह, चार चौका सोलह और चार पन्ना बीस। बीस होने के लिए कितने कंचे और जोड़ने पड़ेंगे? तीन कंचे और जोड़ने पड़ेंगे। इसका करेक्ट आंसर ऑप्शन नंबर तीसरा हो जाएगा, यानी इकतीस का कौन सा राइट हो जाएगा? इकतीस का ऑप्शन नंबर तीसरा। आगे देख लेते हैं। साथियों, अगर चैनल पर पहली बार आए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दें, वीडियो को लाइक तथा शेयर कर दें। क्वेश्चन नंबर बत्तीस है। बत्तीस में पूछा है विषम भिन्नों के समूह को चुनिए। साथियों, ये इसमें से विषम भिन्न छांटना है। इसे सॉल्व करने पर इसका सही आंसर क्या होगा? साथियों, इसे सॉल्व करने पर इसका करेक्ट आंसर ऑप्शन नंबर चौथा सही हो जाएगा, यानी चार और एक बट्टे आठ। इसे आप सॉल्व करके देख सकते हैं। नहीं होता है, कोई भी सवाल नहीं होता है तो प्लीज़ हमें कमेंट में कमेंट करें, जिससे हम आगे आपके लिए वीडियो में इन सभी क्वेश्चनों को एक साथ लेके आ सकें। क्वेश्चन नंबर तैंतीस है। तैंतीस में पूछा है सत्ताईस सात सौ बीस के अभाज्य गुणनखंडों का योग क्या होगा। साथ ही इसके अभाज्य गुणनखंडों का योग पूछा है तो तैंतीस का जो करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर सेकंड सही हो जाएगा, यानी सत्रह होगा। अगला देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर चौंतीस। इसमें साथियों, इस पेपर में मैं सिर्फ आंसर आंसर बताने वाला हूँ। आप बोलें कि सॉल्व करके तो बताया नहीं। अगर आपको कोई सवाल सॉल्व चाहिए तो हमें प्लेलिस्ट में, सॉरी उसमें कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं। क्वेश्चन नंबर चौंतीस, चौंतीस में पूछा है मोहन के पास कुछ टोकरियां हैं, उसने कक, उसने उनका एक बटे तीन भाग अमर को, एक बटे चार भाग अकबर को, एक बटे छः भाग एंथनी को और एक बटे बारह भाग चरणप्रीत को दे दिया। दर्जन ट्रॉफी अभी भी मोहन के पास बची हुई हैं। मोहन के पास शुरुआत में कुल कितनी टॉफियाँ थीं, दर्जन में बताना है। इनमें से सही आंसर क्या होगा? नीचे चार ऑप्शन रखे हैं, चौंतीस का करेक्ट आंसर आपको बताना है। साथ ही चौंतीस का करेक्ट आंसर ऑप्शन नंबर चौथा सही हो जाएगा, यानी सेवन करेक्ट आंसर आएगा। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, क्वेश्चन नंबर पैंतीस।
पैंतीस में पूछा है तीन क्रमागत प्राकृतिक संख्याओं का योगफल जिन संख्याओं से सदैव विभाजित होता है वह है। ये नीचे चार ऑप्शन रखे हैं, चार ऑप्शनों को पढ़ के सही आंसर आपको बताना है। क्वेश्चन नंबर पैंतीस का करेक्ट आंसर क्या होगा। साथ ही क्वेश्चन नंबर जो पैंतीस का करेक्ट आंसर ऑप्शन नंबर तीसरा सही हो जाएगा, यानी दो आंसर आएगा। आगे देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर छत्तीस। साथ ही छत्तीस में पूछा है यदि छह अंकों की संख्या चौबीस सड़सठ आठ एक्स यानी ग्यारह से विभाजित है और पाँच अंकों की संख्या ये दे रखी है यानी नौ से विभाजित है, तो x plus Y और x minus Y का मान ज्ञात करना है। साथियों ग्यारह से जो विभाजित करेंगे हम, जिसमें सम और विषम संख्याओं का योग या तो जीरो आए या उसका अंतर ग्यारह आना चाहिए, तो यह संख्या ग्यारह से विभाजित होगी। और ये आपको ये संख्या नौ से विभाजित है तो ये यानी इन सभी संख्याओं का योग नौ से विभाजित होना चाहिए। उससे हम देख लेते हैं। साथ ही इसे सॉल्व करने पर क्वेश्चन नंबर छत्तीस का करेक्ट आंसर ऑप्शन नंबर चौथा हो जाएगा, यानी वो संख्या है एक बट्टे पाँच। अगला देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर सैंतीस। सैंतीस में पूछा है अलग को छांटिए, यानी इन चारों में से एक अलग है उसको छांटना है। क्वेश्चन नंबर सैंतीस का करेक्ट आंसर क्या होगा। साथ ही क्वेश्चन नंबर सैंतीस का correct answer option number second सही हो जाएगा, यानी घन। आगे देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर अड़तीस। अड़तीस में पूछा है एक चतुर्भुज के विकर्ण एक दूसरे को 90 डिग्री यानी समकोण पर काटते हैं, यह चतुर्भुज नहीं हो सकता है एक। नीचे चार ऑप्शन रखे हैं, चार ऑप्शन को पढ़ के सही आंसर आपको बताना। क्वेश्चन नंबर अड़तीस का करेक्ट आंसर क्या होगा। साथियों क्वेश्चन नंबर जो अड़तीस का करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर चौथा सही हो जाएगा, यानी पतंग। आगे देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर उनतालीस। उनतालीस में पूछा है यदि वर्ग की भुजा को दो गुना कर दिया जाए तो उसका क्षेत्रफल खालिस्तान हो जाएगा। नीचे चार ऑप्शन रखे हैं, चार ऑप्शन को पढ़ के सही आंसर आपको बताना। क्वेश्चन नंबर उनतालीस का करेक्ट आंसर क्या होगा। साथ ही क्वेश्चन नंबर जो उनतालीस का करेक्ट आंसर ऑप्शन नंबर पहला सही हो जाएगा, यानी दो गुना हो जाएगा। आगे देखते हैं क्वेश्चन नंबर चालीस। चालीस में पूछा है बिस्किट के एक छोटे पैकेट का आकार बारह सेंटीमीटर इंटू पाँच सेंटीमीटर इंटू तीन सेंटीमीटर है। एक थोक विक्रेता ऐसे छोटे पैकेट को एक बड़े बक्से में पैक करना चाहता है जिसका आंतरिक माप जीरो दशमलव पाँच मीटर इंटू जीरो दशमलव दो पाँच मीटर इंटू अठारह सेंटीमीटर है। इस बक्से में कितने बिस्किट के पैकेट आ सकते हैं? नीचे चार ऑप्शन रखे हैं, चार ऑप्शन को पढ़ के सही आंसर आपको बताना है। क्वेश्चन नंबर चालीस का करेक्ट आंसर क्या होगा। साथियों क्वेश्चन नंबर चालीस का करेक्ट आंसर ऑप्शन नंबर तीसरा हो जाएगा, यानी दो सौ पच्चीस। आगे देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर इकतालीस। इकतालीस में पूछा है किसी भाग का क्षेत्रफल। ये नीचे चार ऑप्शन रखे हैं, चार ऑप्शन को पढ़ के सही आंसर आपको बताना है। क्वेश्चन नंबर इकतालीस का करेक्ट आंसर क्या होगा। साथियों क्वेश्चन नंबर जो इकतालीस का करेक्ट आंसर ऑप्शन नंबर चौथा सही हो जाएगा, यानी एक सतह पर क्षेत्र द्वारा घेरी जाने वाली जगह का माप होता है।
आगे देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर बयालीस। बयालीस में पूछा है साठ लीटर सात सौ पचास मिलीलीटर दूध समान आकार की सत्ताईस बोतलों में भरा जाता है, ऐसी सत्रह बोतलों में दूध की मात्रा है। नीचे चार ऑप्शन रखे हैं, चार ऑप्शन को पढ़ के सही आंसर आपको बताना है। क्वेश्चन नंबर बयालीस का करेक्ट आंसर क्या होगा? साथियों बयालीस का करेक्ट आंसर ऑप्शन नंबर चौथा हो जाएगा, यानी अड़तीस लीटर यानी सात सौ पचास मिलीलीटर। आगे देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर तैंतालीस। तैंतालीस में पूछा है दिए गए अनुक्रम में से कौन सी संख्याएं लुप्त हैं, यानी संख्या दे रखी है जीरो एक एक दो तीन पाँच आठ तेरह खालिस्तान चौंतीस और पचपन, फिर खालिस्तान देखा है, यानी लुप्त संख्या के स्थान पर क्या आएगा। साथियों तैंतालीस का जो करेक्ट आंसर ऑप्शन नंबर तीसरा सही हो जाएगा, यानी बीस और अठासी। आगे देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर चौवालीस। चौवालीस में पूछा है मीनू के पास एक सेंटीमीटर भुजा वाला एक घन है, वह अपने बक्से में ऐसे तीस घन रख सकती है यदि महिमा के पास एक घनाभाकार पासा जिसकी लंबाई दो सेंटीमीटर, चौड़ाई एक सेंटीमीटर और ऊंचाई एक सेंटीमीटर है, जो वह मीनू के बक्से में ऐसे कितने पासे रख सकती है यदि बक्सा पूरी खाली है। ये नीचे चार ऑप्शन रखे हैं, चार ऑप्शन को पढ़ के सही आंसर आपको बताना है। क्वेश्चन नंबर चौवालीस का करेक्ट आंसर क्या होगा? साथ ही चौवालीस का जो करेक्ट आंसर ऑप्शन पहला हो जाएगा, यानी बत्तीस करेक्ट आंसर आएगा। आगे देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर पैंतालीस। पैंतालीस में पूछा है एक आयत की चौड़ाई और परिमाप के बीच का अनुपात एक अनुपात पाँच है, आयत की लंबाई और चौड़ाई के बीच का अनुपात क्या होगा? साथियों लंबाई और चौड़ाई के बीच के अनुपात पूछा है तो एक अनुपात पाँच होगी। एक आयत की लंबाई और परिमाप के बीच अनुपात पूछा है, अनुपात दे रखा है तो उसका लंबाई चौड़ाई का अनुपात पूछा है, तो साथियों इसे सॉल्व करने पर पैंतालीस का जो करेक्ट आंसर ऑप्शन नंबर सेकंड सही हो जाएगा, यानी चार अनुपात तीन होगा। आगे देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर छियालीस। साथ ही छियालीस में पूछा है कक्षा पाँच के गणित अध्यापक श्रीमान जैकब ने अपने विद्यार्थियों को निम्नलिखित दो शाब्दिक समस्याएं दी। ए यानी पंद्रह संतरों को कमल तीन बराबर पंक्तियों में रखना चाहता है, उसे एक पंक्ति में कितने संतरे रखने होंगे? बी कहता है पंद्रह संतरों को कमल पंक्तियों में इस तरह रखना चाहता है ताकि प्रत्येक पंक्ति में पांच संतरे हों, वह ऐसी कुल कितनी पंक्तियां बना सकता है? दी गई स्थितियों के अनुसार कौन सा कथन सत्य है? नीचे चार ऑप्शन रखे हैं, चार ऑप्शन को पढ़ के सही आंसर आपको बताना है। क्वेश्चन नंबर छियालीस का सही आंसर क्या होगा? साथियों क्वेश्चन नंबर जो छियालीस का करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर पहला हो जाएगा, यानी दो समान शाब्दिक समस्याओं को प्रस्तुत करने की आवश्यकता नहीं है क्योंकि दोनों को हल करने के लिए भाग करने की आवश्यकता है। आगे देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर सैंतालीस। सैंतालीस में पूछा है निम्न में से क्या बुनियादी संख्यात्मक कौशल में बुद्धि के लिए सुझावित शिक्षा शास्त्रीय रणनीति नहीं है? नीचे चार ऑप्शन रखे हैं। क्वेश्चन नंबर सैंतालीस का करेक्ट आंसर क्या होगा? साथियों क्वेश्चन नंबर जो सैंतालीस का करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर पहला हो जाएगा, यानी हस्त कौशल सामग्री का उपयोग। आगे देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर अड़तालीस। अड़तालीस में पूछा है प्राथमिक कक्षाओं के बच्चों को आकृतियों की अवधारणा का परिचय देने के लिए निम्न में से अत्यधिक उपयुक्त क्रियाकलाप को पहचानिए। नीचे चार ऑप्शन रखे हैं, चार ऑप्शन को पढ़ के सही आंसर आपको बताना है। क्वेश्चन नंबर अड़तालीस का करेक्ट आंसर क्या होगा? साथियों क्वेश्चन नंबर जो अड़तालीस का करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर सेकंड सही हो जाएगा, यानी छात्रों को एक चार्ट पर विभिन्न आकृतियों के चित्रों को दिखाया जाए। आगे देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर उनचास। उनचास में पूछा है इसमें से कौन सा सोपान यानी चरण समस्या समाधान में शामिल नहीं है? नीचे चार ऑप्शन रखे हैं, चार ऑप्शनों को पढ़ के सही आंसर आपको बताना है। क्वेश्चन नंबर उनचास का करेक्ट आंसर क्या होगा? साथियों उनचास का ऑप्शन नंबर तीसरा सही हो जाएगा, यानी उत्तर पश्चिम को प्रतिपादित करना। आगे देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर पचास। पचास में पूछा है राधा के पास चार सौ पचास रुपये और सीना के पास पाँच सौ पचास रुपये हैं, सीना के पास राधा की अपेक्षा कितना धन अधिक है? एक बच्चे को उपरोक्त शाब्दिक समस्याओं को हल करने के लिए कहा गया। बच्चा उसे 450 प्लस 550 विधि से हल करता है। इस प्रकार के उत्तर का सबसे संभावित कारक क्या हो सकता है? ये नीचे चार ऑप्शन रखे हैं, चार ऑप्शन को पढ़ के करेक्ट आंसर आपको बताना है। क्वेश्चन नंबर पचास का सही आंसर क्या होगा? साथ ही जो पचास का ऑप्शन नंबर सेकंड सही हो जाएगा, यानी बच्चा समझता है कि 550 रुपये में से 450 रुपये को नहीं घटाया जा सकता है। आगे देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर इक्यावन। साथ ही इक्यावन ने पूछा है स्थानीय मान की अवधारणा प्रस्तुत करने से पूर्व छात्रों को मूर्त सामग्री से गिनती और समूहीकरण क्रियाकलाप कराने चाहिए, इस प्रकार के क्रियाकलाप का प्रयोजन क्या है? नीचे चार ऑप्शन रखे हैं, चार ऑप्शनों को पढ़ के सही आंसर आपको बताना है। क्वेश्चन नंबर इक्यावन का करेक्ट आंसर क्या होगा? साथ ही जो क्वेश्चन नंबर इक्यावन का करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर चौथा सही हो जाएगा, यानी यह स्थानीय मान प्रणाली में सामूहिकरण और विनिमय को समझने में मदद करता है। आगे देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर बावन।
बावन में पूछा है किन्हीं दो पूर्ण संख्याओं का योग एक पूर्ण संख्या होता है, यह योग का खाली स्थान कहलाता है। नीचे चार ऑप्शन रखे हैं, चार ऑप्शन को पढ़ के सही आंसर आपको बताना है। क्वेश्चन नंबर बावन का करेक्ट आंसर क्या होगा। साथियों क्वेश्चन है जो बावन का करेक्ट आंसर ऑप्शन सेकंड सही हो जाएगा, यानी संवरणक गुण। आगे देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर तिरपन। तिरपन में पूछा है वैन हेले के सिद्धांत के अनुसार ज्यामिति के अधिगम के लिए प्रथम महत्वपूर्ण पद संपूर्ण चिंतन है, क्योंकि नीचे चार ऑप्शन रखे हैं, चार ऑप्शन को पढ़ के सही आंसर आपको बताना है। क्वेश्चन नंबर तिरपन का करेक्ट आंसर क्या होगा। साथ ही क्वेश्चन नंबर तिरपन का करेक्ट आंसर ऑप्शन नंबर पहला हो जाएगा, यानी यह आकृतियों के विश्लेषण और दृश्यीकरण कौशल को विकसित करने के का आधार है। आगे देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर चौवन। चौवन में पूछा है एक अध्यापिका अपने छात्रों को कई भी चार अंक उपयोग करके एक चार अंकों की सबसे बड़ी संख्या बनाने के लिए कहती है, बशर्ते उसे पाँच को इकाई के स्थान पर नियत करना होगा। यह एक उदाहरण है। नीचे चार ऑप्शन रखे हैं, चार ऑप्शनों को पढ़ के सही आंसर आपको बताना। क्वेश्चन नंबर चौवन का करेक्ट आंसर क्या होगा। साथ ही क्वेश्चन नंबर चौवन का करेक्ट आंसर ऑप्शन नंबर चौथा सही हो जाएगा, यानी निबंधनात्मक प्रश्न का। आगे देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर पचपन। पचपन में पूछा है दशमलव संख्याओं का प्रतिनिधित्व करने के लिए निम्न में से कौन सा अति उपयुक्त है। नीचे चार ऑप्शन लिखे हैं, चार ऑप्शन को पढ़ के सही आंसर आपको बताना है। क्वेश्चन नंबर पचपन का करेक्ट आंसर क्या होगा। साथियों क्वेश्चन नंबर पचपन का करेक्ट आंसर ऑप्शन नंबर तीसरा सही हो जाएगा, यानी ग्रिड पेपर यानी ग्राफ पेपर। आगे देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर छप्पन। छप्पन में पूछा है गणित से संबंधित निम्न में से कौन सा कथन उचित है। ये कहता है गणितीय समस्याओं यानी प्रश्नों का हल निर्धारण निर्धारित पाठ्य पुस्तकों में दी गई कलन विधियों द्वारा करना चाहिए। बी कहता है गणित केवल संख्याओं और संख्या की अवधारणाओं के बारे में है। सी कहता है गणित के प्रश्नों यानी समक समस्याओं को हल आलोचनात्मक चिंतन को बढ़ावा देना है। नीचे चार ऑप्शन रखे हैं, चार ऑप्शन को पढ़ के सही आंसर आपको बताना। क्वेश्चन नंबर छप्पन का करेक्ट आंसर क्या होगा। साथ ही क्वेश्चन नंबर छप्पन का जो करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर चौथा सही हो जाएगा, जिसमें ए ऑप्शन और सी ऑप्शन सही होंगे, यानी आपका ए ऑप्शन सही होगा इसमें, ऑप्शन नंबर सी इसमें करेक्ट होगा। आगे देख लेते हैं साथियों क्वेश्चन नंबर सत्तावन। सत्तावन में पूछा है एक बस संख्या 405 स्थान यानी ए से स्थान बी के बीच चलती है, ऊपर दिए गए कथनों में से किस प्रकार की संख्याओं के चित्रण का उपयोग किया गया है। नीचे चार ऑप्शन रखे हैं, चार ऑप्शन को पढ़ के सही आंसर आपको बताना। क्वेश्चन नंबर सत्तावन का जो करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर इनमें से सही आंसर क्या होगा। साथियों सत्तावन का जो करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर पहला हो जाएगा, यानी प्रेक्षित संख्या।
आगे देख लेते हैं साथियों क्वेश्चन नंबर अट्ठावन। अट्ठावन में पूछा है अशुद्धियाँ अधिगम का एक आवश्यक अंग है। यह यह नीचे चार ऑप्शन रखे हैं, चार ऑप्शनों को पढ़ के सही आंसर आपको बताना है। क्वेश्चन नंबर अट्ठावन का करेक्ट आंसर क्या होगा? साथियों क्वेश्चन नंबर अट्ठावन का जो करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर तीसरा सही हो जाएगा, यानी सत्य है, क्योंकि यह दर्शाता है कि छात्र अधिगम नहीं कर सकते हैं क्योंकि गणित अध्यापक कुशल नहीं है। आगे देख लेते हैं साथियों क्वेश्चन नंबर 59। 59 में पूछा है राष्ट्रीय पाठ्यचर्या की रूपरेखा 2005 के अनुसार गणित अधिगम के लिए निम्न में से उच्चतम उद्देश्य कौन सा है? नीचे चार ऑप्शन रखे हैं, चार ऑप्शन को पढ़ के सही आंसर आपको बताना। क्वेश्चन नंबर 59 का करेक्ट आंसर क्या होगा? साथ ही 59 का जो करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर पहला सही हो जाएगा, यानी गणित की समस्या हल करने में बच्चों को प्रवीण बनाना। आगे देख लेते हैं साथियों क्वेश्चन नंबर जो साठ, सात साठ में पूछा है एक व्यक्ति कहता है कि गणित में लड़कियां लड़कों की अपेक्षा अच्छी हैं, इस दावे के लिए इसे निम्न में से कौन से आंकड़े सहायक होंगे? नीचे चार ऑप्शन रखे हैं, चार ऑप्शनों को पढ़ के सही आंसर आपको बताना। क्वेश्चन नंबर साठ का जो सही आंसर है वह क्या होगा? साथियों क्वेश्चन नंबर जो साठ का करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर चौथा सही हो जाएगा, यानी जेंडर गणित के क्षेत्र में विविध शोध अध्ययन हैं। साथियों जितने भी मैथ के क्वेश्चन थे आज हमने इस वीडियो में सभी को कंप्लीट कर लिया है। आपको वीडियो अच्छा लगता है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दें, शेयर कर दें और आपने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर दें। आज के लिए बस इतना ही, धन्यवाद।